आरुषि कहते हैं ना कि स्टार्टिंग से कि गॉड गिफ्टेड कुछ चीजें रहती हैं और आप में तो गॉड गिफ्टेड जो चीजें हैं उसका समअप है, इतने सारे टैलेंट एक साथ कैसे?
अम, जी हाँ, मुझे लगता है कि कुछ बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हम अपने पेरेंट्स से लेते हैं और uh, मेरे माता-पिता दोनों जो है वो साहित्य बैकग्राउंड से भी रहे हैं और म्यूज़िक का भी हमारे घर में जो है मेरी जो मदर थी आ, वो एक म्यूज़िक टीचर भी थी, हिस्ट्री टीचर भी थी, तो मुझे लगता है वो काफ़ी चीज़ें हमें पहले से आई हैं और the way you have been raised in the family वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो वो जितना भी मॉरल वैल्यूज़ हो वो आप परिवार से लेते हैं और बाकी पिताजी ने हमारी एक चीज़ हमें सिखाई थी uh, जो हमारे दिल और दिमाग में घर कर गई है, वो ये है कि हम हर पल को जो है वो खो रहे हैं अगर हमने उसको बनाया नहीं तो हमें लगता है कि 24 घंटे में से कम से कम 20 घंटा तो काम करना बहुत ज़रूरी है। ये हमारे कंधों पर एक बहुत बड़ी सोशल एंड मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है that we have to work towards the society.
देखिए 24 घंटे में से कम से कम 20 घंटे तो काम करना है, लेकिन आरुषि कई बार हम जैसे अभी आपने म्यूजिक का भी जिक्र किया तो आपकी तेरी गलियों से जो म्यूजिक है वो बहुत मतलब फेवरेट लोगों का हो गया है और मिलियंस उसके व्यूज जा रहे हैं और पहले वाला सॉन्ग भी आपका बहुत हिट रहा।
Thank you so very much for reminding me this. जी हाँ, uh, दोनों गाने बहुत अच्छे uh, रहे और I feel very blessed to get this opportunity और ये दोनों गाने जो है वो टी सीरीज़ के प्लेटफॉर्म से रिलीज़ हुए। जुबिन नौटियाल ने उनको गाया था और अच्छे को स्टार्स के साथ मैंने इसको किया। uh, बहुत अच्छा लगता है जब लोग आपको इतना प्यार देते हैं, इतनी मोहब्बत देते हैं और uh, आपको बार बार स्क्रीन पर देखना चाहते हैं। मुझे लगता है वो एक uh, वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा एडिक्शन हो जाता है कि you know दोबारा से लोगों के बीच में जाना है, we have to perform good and एक बार फिर से जो है वो लोगों का प्यार और उनकी वाहवाही जीतनी है। तो जी हाँ, it really feels good.
बिल्कुल, आप इसके लिए मानेंगे कि सोशल मीडिया एक बड़ा प्लेटफॉर्म आजकल बन गया है कि जो हिडन टैलेंट्स हैं वो भी निकल कर सामने आते हैं और जो लाइक्स और जो फॉलोअर्स बढ़ जाते हैं तेजी के साथ, रातों रात लोग स्टार्स बन रहे हैं।
<laughs> बात तो सच है और सोशल uh, मीडिया मुझे लगता है it's a very powerful tool. मैं आपके प्लेटफॉर्म से ये लोगों को बोलना चाहूँगी कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को uh, सही बात के लिए और सही मुद्दों के लिए इस्तेमाल किया जाए। पहले बहुत कम अपॉर्चुनिटीज़ लोगों को मिल पाती थी, आज देखिए आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, they are the dancers who are making good reels, you know लोग उसको देखते हैं, उन्हें फॉलो करते हैं and there lot of knowledge through social media you know we are getting. आप जो सीखना चाहते हैं वो सोशल मीडिया के ज़रिए आप सीख सकते हैं, वो जान सकते हैं, पर मुझे लगता है कि इसका उपयोग और इसका सदुपयोग होना बहुत ज़रूरी है।
आरुषि, और फॉलोअर्स तो आपके भी कम नहीं है, चाहे यूट्यूब की बात करें या हम और सोशल प्लेटफॉर्म्स की बात करें, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो मुझे लगता है वो होता है कि कंटेंट बहुत अच्छा होना चाहिए जो कि लोगों के दिलों में घर कर जाए और उन्हें पसंद आए।
एब्सोल्युटली, और and I would say Divya, content के साथ साथ आप कितने असली हैं अपने सोशल मीडिया पे वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। And I always prefer, my team always prefer कि हमें बहुत रियल रहना है, हम जैसे हैं हमें वैसा अपने आप को सोशल मीडिया पे दिखाना है। And my social media should motivate lot of people. There lot of things we do to influence people. There lot of content हम ऐसा प्रोवाइड करते हैं जिसको देखकर लोग सीख सके। Maybe it can be a normal dancing, like Kathak के काफ़ी वीडियोस हम लोग पोस्ट करते हैं। हम कई बार ऐसी चीज़ों को पोस्ट करते हैं कि आप किस तरीके से कपड़ों को पेयरिंग एंड स्टाइलिंग दे सकते हैं। एंड uh, जैसे सब जानते हैं कि हम स्पर्श गंगा के ज़रिए बहुत सारा एनवायरनमेंट का काम करने की भी कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसे भी छोटी छोटी चीज़ों को यूनाइटेड नेशन के पैनल से मैं जुड़ी हूँ, उन बातों को भी मैं uh, साथ साथ साझा करती रहती हूँ। So yeah certainly on my social media you'll get lot of good content.
और जैसे कंटेंट की आप बात कर रही हैं तो इसमें आपके लिए भी काफ़ी ये कहें कि मुश्किलें रहती हैं या फिर आसानी हो जाती है, क्योंकि घर में आपको एडवाइस करने वाले कुछ लोग भी हैं और आपके खुद के फादर शिक्षा मंत्री भी रह चुके हैं और डिसिप्लिन तो शायद आप लोगों को बचपन से सिखाया होगा उन्होंने।
एब्सोल्युटली. और uh, हमारे uh, परिवार में जो है I feel very blessed to have such parents in my life. और uh, हमने पिताजी ने वो कुछ नहीं भी बोले ना तो भी वो अपने आप में एक यूनिवर्सिटी हैं, क्योंकि उनको देखकर हमने बहुत सीखा है। uh, मैंने तो आपको चार घंटे सोने का बताया, लेकिन वो चार घंटे भी नहीं सोते अपनी ज़िंदगी में। और uh, किस तरीके से उन्होंने अपनी लेखनी को भी जीवित रखा है राजनीति में आने के बाद। It is a very deadly combination जहाँ पे संवेदनाएं भी हैं और राजनीति में जो है it's fact, it's all about facts. तो हमने बहुत कुछ सीखा है उनसे, और सबसे ज़्यादा जो सीखा है वो यही सीखा है कि अपने पल को मरने मत दो, उस हर पल को जो है वो बनाने की कोशिश करो। uh, ऐसा कुछ करो कि लोग तुम्हें फॉलो करें, तुम किसी के पीछे ना भागो, पूरी दुनिया तुम्हारे पीछे भागे।
आरुषि, क्योंकि आपने पॉलिटिकल बैकग्राउंड का भी जिक्र कर दिया, तो कई बार ऐसा भी लोग सोचते होंगे कि सिल्वर स्पून चाइल्ड है ये, और क्योंकि आपके नाम के पीछे निशंक लगा है तो कई बार इसका बेनिफिट भी मिलता है क्या?
I am sorry if I dishearten lot of people, but सच्चाई ये है कि जितना इसका हमें एडवांटेज मिलता है उससे बहुत ज़्यादा इसका डिसएडवांटेज हमें भुगतने को मिलता है। uh, उसका रीज़न साफ यही है क्योंकि शायद हमसे उम्मीदें भी ज़्यादा होती हैं, जो कि गलत नहीं है, uh, पर उन उम्मीदों पर खरा उतरने का समय तब से शुरू हो जाता है जब से हम जन्म ले लेते हैं। तो हमें अपने आप को प्रिपेयर करने का भी मौका नहीं मिलता, हमें सीधे जो है एक युद्ध संग्राम में झोंक दिया जाता है कि भाई now you going to be जज एवरी सिंगल मूवमेंट।
ये एक बार फिर से मैं कंटेंट पे ही आती हूँ, जो जैसे आप कोई सॉन्ग फाइनलाइज करती हैं या मूवी जो फाइनलाइज करती हैं तो उसमें कैसे मतलब उसके लिए तैयारी करती हैं, किससे राय आप लेती हैं, आपका मेंटोर कौन है?
<laughs> um, I really don't know my mentor, but I feel एक इनर गट फीलिंग होती है और मैं उसमें बहुत विश्वास करती हूँ। वेन एवर हम कोई पिक्चर बना रहे होते हैं, जैसे अभी हम लोग एक uh, काफ़ी प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं, उनमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेरा प्रोजेक्ट है जो कि मेरे दिल के बहुत खास है, uh, वो है तारनी। तारनी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि uh, पहली बार एक मेक इन इंडिया की छोटी सी बोट में छः वुमेन नेवल ऑफिसर्स एक वर्ल्ड का टूर कैसे करके आई थी, ये कहानी है। और इसकी परमिशंस हम लोगों ने जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से लेके आए हैं हम लोग, हमने एक लंबी लड़ाई लड़ी है उसके लिए। uh, मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि मैं जो भी पिक्चर बना रही हूँ या पिक्चर कर रही हूँ या गाना भी कर रही हूँ, it should have a very strong social message. मैं वुमेन एम्पावरमेंट की बहुत बड़ी प्रोपोगेटर हूँ और अगर आप मेरे कोई भी सब्जेक्ट्स को देखेंगे, जैसे तारनी भी है, ये एक वुमेन एम्पावरमेंट का बहुत अच्छा सब्जेक्ट है। इवन जो दो म्यूज़िक वीडियो मैंने किए उसमें पहला जो मेरा म्यूज़िक वीडियो था उसमें एक बहुत खास मैसेज था वफा नारासाई कि it should be about a girl choice. And the second song I have done तेरी गलियों से, uh, वो एक बहुत प्यारा खूबसूरत देशभक्ति का गाना है। और हम जब भी कुछ कुछ लेकर आते हैं, हम कोशिश करते हैं कि उसका इम्पैक्ट लोगों की ज़िंदगी पर ज़रूर हो और वो एक अच्छे रास्ते को अपना सके।
क्योंकि आपने देशभक्ति का जिक्र कर दिया और मेरे ख्याल से वो जज्बा तो आपके घर में भी है, क्योंकि आपकी दो सिस्टर्स और भी हैं, एक मिलिट्री बैकग्राउंड से हैं, एक लॉयर भी हैं, तो उनसे भी कुछ एडवाइस ले ली होगी आपने उस करेक्टर में ढलने के लिए?
<laughs> ऐसा कम हो पाता है क्योंकि आ, सभी लोग अपने रिस्पेक्टिव फील्ड में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो हम लोग बहुत कम मिल पाते हैं, कम बात हो पाती है क्योंकि सब लोग अलग अलग सिटीज़ में, अलग अलग टाइम जोन में, I have to travel a lot. विदेश की यात्राएं भी ज़्यादा रहती हैं, कॉन्सर्ट्स होते हैं, शूट्स होते हैं, तो मौका कम मिल पाता है बातचीत करने का। But I think yes, directly indirectly we support each other and एक दूसरे को देखते <laughs> It's nice.
सिस्टर्स वाली बॉन्डिंग कैसी है?
मैंने जैसे कहा बहुत कम मिलना जुलना हो पाता है, बट uh, जितना भी मिलना जुलना होता है उसमें लगता है कि हाँ, we had a good time. So yes.
और अब तो आपने बॉलीवुड में भी एंट्री कर ली है, तो आपकी फेवरेट हीरोइन कौन है और एक्टर कौन है आपके favourite?
I really don't know Divya who is my favourite actor और एक्ट्रेस, बट मैं कहूँगी कि मेरे लिए अभी के टाइम में जो हीरो है वो है कंटेंट। और अगर मुझसे कभी कोई पूछे किसके साथ काम करने का मन है, तो मैं यही कहूँगी कि मेरे लिए content is the hero, content is the king. I should like the story, I should feel it कि मैं इसमें फिट बैठ रही हूँ, and that's how I am gonna go about.
और आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स क्या-क्या हैं? क्योंकि UttaraKhand की आप रहने वाली हैं और UttaraKhand के लिए बहुत सारा काम भी आप लगातार कर रही हैं, लेकिन बॉलीवुड में आप कहाँ पर स्टैंड पाती हैं महिलाओं के लिए, किस तरीके से देखती हैं?
Uh, हम आज जो है दिव्या वो 21वीं सदी में खड़े हैं और uh, बहुत सारी चीज़ें बदली हैं, बहुत सारी चीज़ें बदली हैं, पर मुझे लगता है ये बदलाव काफ़ी नहीं है। और मुझे लगता है कि ये जो एक मंशा है, ये जो एक बात है कि औरत ही औरत की दुश्मन होती है, हमको इस बात को, इस धारणा को बदलना पड़ेगा। Then only we can achieve the women empowerment. Irregarding of the fact मैं फिल्म इंडस्ट्री में हूँ, आप मीडिया में हैं, घर बैठे मेरी बहुत सारी बहनें इसको देख रही हैं, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि अभी तक हम वहाँ नहीं पहुँचे हैं। हम 21वीं सदी में ज़रूर खड़े हैं, पर अभी भी इस बात को लेकर कि औरतों की स्थिति कैसी है, इसके लिए हमें अभी भी बहुत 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 काम करना पड़ेगा। और रही बात इंडस्ट्री की, बहुत सारी चीज़ें खुली हैं because O T T platforms आए हैं, नए टैलेंट को मौका मिल रहा है, हम जैसे नए प्रोड्यूसर्स को, एक्टर्स को मौका मिल रहा है। But again I would say और मेहनत करने की ज़रूरत है और और सपोर्ट करने की ज़रूरत है। आपने उत्तराखंड की बात कही, मैं ये भी बोलूँगी कि उत्तराखंड के लोग जो है वो बहुत प्यारे, सीधे और सरल लोग होते हैं और मैं मानती हूँ कि हमें एक दूसरे को सहयोग करना चाहिए, सहारा देना चाहिए। और अगर आपका एक उत्तराखंड का बंदा बंदी आगे जाता है तो मुझे लगता है कि वो पूरे उत्तराखंड के लिए बहुत गौरव की बात है और हम सभी को एक दूसरे को साथ लेके चलना आ, मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है।
अब अगेन आपने ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का जिक्र कर दिया, तो अब हम देख रहे हैं कि बहुत सारे स्टार्स जो हैं उस पर भी आ रहे हैं, तो आपका कोई ऐसा प्रोजेक्ट जो आप आप उस पर काम करना चाह रही हो?
यस, uh, सो हम लोग एक अभी हॉटस्टार के साथ में एक वेब शो के लिए काम कर रहे हैं। I can not officially announce it yet, but ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि ये उत्तराखंड की पृष्ठभूमि पर ही होगा और मैं मानती हूँ कि ये पहली बार ऐसा मौका होगा कि जहाँ पर एक वेब सीरीज़ में उत्तराखंड की खूबसूरती, वहाँ के कल्चर को, वहाँ के लोगों को, उनके सीधेपन को, उनकी सरलता को देखने और दिखाने का मौका मिलेगा। So yes, we are working with some very big names, soon we will announce it.
बिल्कुल, एक बार फिर से आरुषि, मैं ना सोशल मीडिया के कंटेंट पे ही आती हूँ, क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं ना कि मतलब वीडियो को हिट करवाने के लिए लोग किसी भी हद तक जा रहे हैं। आप देख रही हैं उसमें अब्यूजिंग वर्ड्स भी हो रहे हैं, उसमें ये नहीं सोच रहे हैं कि इसमें समाज का मैसेज क्या जाएगा, मतलब उस वीडियो को बच्चे भी देखते हैं, बुजुर्ग भी देखते हैं, बड़े भी देखते हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगी?
आ, मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी मॉरल एंड सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है और as I said, as a film maker वो uh, मैं बहुत महसूस करती हूँ कि uh, ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि आप लोगों को क्या दिखा रहे हैं और आप क्या मैसेज देना चाहते हैं। Your treatment can be very light and funny way. हमने बहुत सारी पिक्चरें देखी हैं जिसमें एक बहुत अच्छा सोशल मैसेज होता है, लेकिन वो आपको प्रीची वे में नहीं, उपदेशात्मक रूप में नहीं, बल्कि बहुत सरलता से you know funny way में बता रहे हैं, दर्शा रहे हैं। ऐसे ही कुछ मुद्दों को लेकर हम लोगों के बीच में आना चाहते हैं और हम उसी पे काम कर रहे हैं। पर मुझे लगता है what you asked Divya, आपके प्लेटफॉर्म से मैं बोलना चाहूँगी कि ये एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है as a film maker and as a show maker whatever you say, जो भी कंटेंट बना रहे हैं, प्रोवाइड करें, please be careful that what you are creating for the next generation, क्योंकि ये आगे आने वाली जनरेशन ही हमारा भविष्य है। मुझे लगता है we have to be very very careful what we are providing and what we are creating.
Uh, मैं आपके बारे में जितना पढ़ रही थी तो मुझे पता चला कि आप आईएएस ऑफिसर बनना चाहती थी। तो जब आपके फादर को, आपकी फैमिली को ये पता चला कि आप एक्ट्रेस बनना चाहती हैं, क्योंकि आपका सपना था बचपन से, ये भी था आपका सपना, तो उनका पहला रिएक्शन क्या था?
It's very funny क्योंकि किसी को पता ही नहीं चला कि मैं कब बनना चाहती थी। मुझे खुद भी नहीं पता चला कि मैं एक्ट्रेस बनना चाहती थी, मैं बन गई। So everything just meant to happen और वो होता चला गया। बट हाँ, ये सच है uh, दिव्या, मैं कथक नृत्यांगना रही हूँ और मैंने पंद्रह से ज़्यादा देशों में जाके प्रस्तुतिकरण किया है। मैंने बहुत सारा कथक बैलीज बनाए हैं और सोशल मैसेजेस को लेके बनाए, लाइक गंगा अवतरण मैंने किया है। और मुझे लगा as an artist it's become very important that I have one level up और uh, जो है मुझे अब एक uh, बड़े स्क्रीन पर जाना चाहिए अपने टैलेंट को दिखाने के लिए। And that's how it started to happen and yeah I enter to into a film industry.
लेकिन आप वो मतलब पुराना दौर हम देखें तो इतना कंपटीशन नहीं होता था, लेकिन आज के दौर में हम देख रहे हैं कि खुद को मतलब वहां तक ले जाना और फिर वहां पर भी मतलब जम कर रहना, ये एक बड़ा टास्क हो गया है क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, खासतौर से बॉलीवुड में तो बहुत ज़्यादा।
Absolutely it is, और कंपटीशन हर रोज़ बढ़ता जा रहा है, पर मैं कहती हूँ कि जब कंपटीशन होता है क्वालिटी तभी बढ़ती है। तो uh, इसीलिए आज आप हम जो भी कंटेंट देख रहे हैं उसमें आप एक्टर्स को देखिए, आप स्टोरीज को देखिए, it's getting better and better every time. And बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेज हैं, देखिए उनकी पिक्चरें आ रही हैं करोड़ों करोड़ों की, uh, सब वॉश आउट हो जा रहा है। उसका रीज़न सिर्फ एक ही है क्योंकि लोग अब समझ चुके हैं कि उन्हें क्या देखना है। uh, आप लोगों को, आप व्यूअर्स को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। But yes, certainly coming from a certain background, I had different challenges. I stop saying it was a struggle because मैं नहीं मानती हूँ कि आई मेंट टू और मैं स्ट्रगल करना चाहूँगी कभी भी। I am a very sorted person in my head. मुझे पता है मुझे कहाँ जाना है, कब तक पहुँचना है और बाकी प्रभु की कृपा होती है। लेकिन हाँ, एक बात ज़रूर सच है, जो एक चीज़ हमने फिल्म इंडस्ट्री में मैंने महसूस करी, जब हम फिल्म इंडस्ट्री में जाते हैं, जब हम ऑडिशन देने के लिए पहुँचते हैं, तो उन लोगों के लिए ना तो मैं कॉमनर थी, ना तो मैं एक न्यू कमर हो पाई, क्योंकि I come from a certain background, but same time I wasn't a star kid, so I don't know who I am. It's still a journey to understand कि मैं कौन हूँ और वो लोग मुझे कैसे देखते हैं, वो लोग मुझे कैसे देखना चाहते हैं। So I think this is a journey I am going through to understand that who I am.
चलिए, अच्छी बात है, खुद को पहचानने के लिए आप लगातार स्ट्रगल कर रही हैं और हमारी ब्लेसिंग्स भी और सबकी, आपके फैंस की ब्लेसिंग्स भी आपके साथ हैं। लेकिन आरुषि, जो बहुत सारे रोल्स आप प्ले करती हैं as a dancer, as a film maker या फिर जो और सारी चीज़ें भी हैं, सोशल वर्कर, आपका इसमें सबसे फेवरेट कौन सा है?
Very difficult to say because ये सब मेरी ज़िंदगी के पार्ट हैं, जैसे एक पूरा शरीर है, कुछ हाथ है, कुछ आँख है, कुछ मुंह है। Very difficult to say, but I would say that environment issues are always very close to my heart. और uh, हमने गंगा के लिए भी बहुत काम किया, हमने बहुत पौधे लगाए, हमने पूरी दुनिया में इस बात का मुद्दा रखा है कि हमें एनवायरनमेंट को क्लीन क्यों रखना चाहिए। मुझे लगता है I think that aspect of my life is is my soul, वो मेरी आत्मा है, शायद अगर वो ना हो तो मैं कंप्लीट नहीं फील करूँगी।
अच्छा, ये तो बहुत आपका बिजी स्केड्यूल रहता है, इतने सारे आप टैलेंट के लिए काम करती हैं, कभी कहीं कभी कहीं, और बहुत ज़्यादा जैसा आपने बताया कि आपकी विदेश यात्राएं भी रहती हैं, लेकिन फ्री टाइम में आरुषि क्या करती हैं, ये हर कोई जानना चाहता है।
Actually, uh, I never <laughs> get a free time because you can see that it's so much, so many things are going around. But, uh, जी हाँ, मुझे खाली टाइम में मुझे, uh, पढ़ना बहुत अच्छा लगता है और, uh, my father is still very upset with me कि मैंने लिखना छोड़ दिया। मैं लिखती थी, मेरे two poem collection has been published और एक नॉवल मैंने आधा लिखा है जो अभी तक आधा ही है। Uh, पर हाँ, मैं कोशिश करती हूँ कि जब मुझे फ्री टाइम मिले तो मैं कुछ पढ़ सकूँ। So I would like to read lot of inspirational books. Yeah, that's what I try to do.
अ, बहुत सारे लोग आपकी तरह आरुषि बनना चाहते हैं, क्योंकि अब एक आप, अ, रोल मॉडल हो चुकी हैं उनके लिए, एक फेस बन गई हैं, आइकॉन बन गई हैं, तो उन यंगस्टर्स के लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
Uh, just remember one thing, uh, to everyone जो भी आज इस शो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक बात पे भरोसा किया, uh, वो है kaizen. It's a Japanese philosophy. इसका मतलब है कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट। Uh, मुझे कभी किसी ने ये बोला भी होगा that you are perfect, this is perfect and this audition is perfect, this role is perfect. I never believe in them. I believe there should always a scope to improve it. Improve your work, improve your performance, improve your personality even. So guys, never stop, never stop even dreaming and हमेशा continuous improvement की तरफ चलिए। जिस दिन आपको लग गया आपको सब कुछ आता है, उस दिन आप बुढ़े हो जाएंगे। <laughs> So never grow old, please. <laughs>
तो ये सही बात है कि जितना आप इम्प्रूव करेंगे उतना ही आप निखरेंगे। और अब एक आखिरी सवाल आरुषि आपसे, क्योंकि आप पोएट भी हैं और बहुत अच्छी अच्छी कविताएं लिखती हैं, तो हम चाहेंगे कि कुछ लाइनें हमारे दर्शकों को भी सुना दें।
Uh, मैं अपनी तो नहीं, लेकिन अपने, uh, अपनी फेवरेट, uh, चार कविता की लाइनें आपके बीच में रखना चाहूँगी। हो गई है पीर पर्वत सी, पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका आरुषि हमारे खास कार्यक्रम में शामिल होने के लिए।
Thank you so very much.
तो ये थी aarushi nishank जिनसे हमने बातचीत की और जाना उनकी जर्नी के बारे में और उनकी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के बारे में। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे किसी नई शख्सियत के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।